नमस्कार, darsh news में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। मैं प्रीति दयाल आपके साथ। देखिए, उन्नाव में जो बस दुर्घटना हुई थी उस घटना से आप सभी वाकिफ होंगे। कई लोगों की मौत हो गई थी तो कई लोग घायल हो गए थे। इसके साथ ही इस बस दुर्घटना को लेकर के बिहार की सियासत में गजब की गतिविधियां देखने के लिए मिली थी। लगातार जो सत्ता पक्ष है और विपक्ष है, दोनों के बीच बयानबाजियां खूब जमकर देखने के लिए मिली थी। आरोप प्रत्यारोप का सिलसिला लगातार जारी था। ऐसे में RJD की तेज तर्रार नेता कहे जाने वाली ritu jaiswal ने भी खुलकर अपनी बात कही थी, अपना गुस्सा सरकार के खिलाफ दिखाया था। इसके साथ ही जो व्यवस्था है उसकी पोल खोलते हुए बड़ी बात कह दी थी। ऐसे में आपको बता दें कि ritu jaiswal का गुस्सा अब तक कायम है। जी हाँ, बता दें कि एक बार फिर से ritu jaiswal का रौद्र रूप दिख गया है और साफ तौर पर उन्होंने प्रदेश के mukhiya nitishkumar को निशाने पर ले लिया है और उसके साथ ही कह दिया है कि मुख्यमंत्री जी थोड़ा दम दिखाइए। आपको बता दें कि Social Media platform के जरिए ritu jaiswal ने एक पोस्ट शेयर किया है। इस पोस्ट के जरिए कुछ तस्वीरों को उन्होंने शेयर किया है जो कि उन्नाव बस दुर्घटना में घायल हुए थे जो परिवार है उन परि, उनके परिवारों के साथ जो फोटोज ritu jaiswal ने शेयर किया है और इसके साथ ही उन फोटोज को शेयर करते हुए ritu jaiswal ने क्या कुछ लिखा हम आपको विस्तार से बताते हैं। तो साफ तौर पर आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं कि उन तस्वीरों को शेयर करते हुए ritu jaiswal ने लिखा कि बिहार से दिल्ली जा रही एक बस का उन्नाव में एक्सीडेंट हो गया। इस दुर्घटना में 18 लोगों की मृत्यु हो गई। मरने वालों में सबसे ज्यादा लोग बिहार के शिवहर लोकसभा क्षेत्र के रहने वाले थे। इनमें से कई ऐसे थे जो अपने घर के एकमात्र कमाने वाले थे। कल जब मृतकों के घर पहुंची तो उनके परिजनों के हालत देखकर दिल बैठ गया। 20-22 साल की विधवाओं के मन में यही सवाल था कि अब उनका गुजर बसर कैसे होगा, उनके छोटे-छोटे बच्चों का भविष्य क्या होगा। तो साफ तौर पर आपको बता दें कि शिवहर लोकसभा क्षेत्र से ritu jaiswal लोकसभा चुनाव के दौरान RJD की ओर से प्रत्याशी थी। हालांकि उन्हें एनडीए की प्रत्याशी से यहां पर इस लोकसभा क्षेत्र में मात मिली और उनकी हार हो गई। हालांकि वे लगातार शिवहर लोकसभा क्षेत्र में एक्टिव हैं और उन्नाव बस दुर्घटना से जुड़ी हुई तमाम गतिविधियों को देखते हुए उन्होंने जो घायल हैं, जिनकी मृत्यु हो गई है, उनके परिजनों से मुलाकात की और उन्होंने उनके परिजनों का ढाढ़स बांधा। हालांकि जो गुस्सा है उनका साफ तौर पर देखने के लिए मिला। आपको बता दें कि ritu jaiswal इतने पर ही नहीं रुकी, बल्कि उन्होंने आगे कई सवाल खड़े कर दिए और क्या कुछ लिखा हम वो भी बताते हैं। तो साफ तौर पर ritu jaiswal ने लिखा कि सवाल और भी हैं जो पूछे जाने चाहिए। पहला, जो बस दुर्घटना हुई उसका परमिट, उसका फिटनेस सर्टिफिकेट, उसका इंश्योरेंस कुछ भी नहीं था, फिर भी यह बस उत्तर बिहार प्रदेश दिल्ली रूट पर कैसे चल रही थी? तीन तीन राज्यों की पुलिस ने कभी इस बस के कागजात क्यों नहीं चेक किए? क्या परिवहन विभाग के अधिकारी सिर्फ अपनी जेबें गर्म करने में लगे थे और यात्रियों की सुरक्षा भगवान भरोसे छोड़ दी गई थी? दूसरा, क्या इस हादसे में बिहार सरकार ने कोई सबक लिया है? क्या वह इस बात की गारंटी दे सकते हैं कि अब इस तरह का कोई और हादसा नहीं होगा? तीसरा, आज़ादी के छिहत्तर सालों के बाद भी शिवहर जिला रेलवे लाइन से क्यों नहीं जोड़ा गया? अगर आज यहां ट्रेन की सुविधा होती तो लंबी दूरी की यात्रा के लिए बसों पर निर्भर निर्भरता कम हो जाती। चौथा, वो दिन कब आएगा जब बिहार के लोगों का अपना चूल्हा जलाने के लिए राज्य के बाहर जाकर नौकरी नहीं करनी पड़ेगी? इसके साथ ही ritu jaiswal ने अंतिम में लिखा कि मुख्यमंत्री जी थोड़ा दम दिखाइए, अठारह लोगों की मौत मजाक नहीं है, दोषी अधिकारियों के खिलाफ कार्रवाई कीजिए, हाथ पैर जोड़ने से काम नहीं चलेगा। तो साफ तौर पर देखा जा सकता है कि ritu jaiswal पूरी तरह से उन्नाव में जो बस दुर्घटना हुई उस घटना को लेकर के अब तक गुस्से में है और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को निशाने पर लेते हुए साफ तौर पर कई कटाक्ष किए, सवाल किए और इसके साथ ही नसीहत दे दी है कि अधिकारियों पर, जो भी दोषी अधिकारी हैं उन पर कार्रवाई की जाए, हाथ पैर जोड़ने से काम नहीं चलेगा। हालांकि ये तो देखना दिलचस्प होगा कि आखिर बिहार सरकार इस मुद्दे को लेकर के क्या कुछ कदम उठाती है। तो फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जल्द सब्सक्राइब कर दें। इसके साथ ही अगर ये वीडियो Facebook के माध्यम से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें।